हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है फ्री STOCK MARKET CLASSES करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सके रख सकते हो। यहाँ पर भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, अगर आप चाहो तो उनको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो बहुत सारा रिपोर्ट, बहुत सारा डेटा डेली बेसिस के ऊपर यहाँ पे आता रहता है। उसमें से जो मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट है, जो कि आप लोगों को एज ए इन्वेस्टमेंट जर्नी के लिए हेल्प कर सकता है, वो मैं आप लोगों के सामने लेकर आता हूँ और उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाइड मैनर में बताने की कोशिश करते रहता हूँ। तो ऐसा ही एक ज़बरदस्त डेटा हम लोगों को अभी-अभी जस्ट रिलीज़ होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड इस डेटा के चलते आप इस पर्टिकुलर सेक्टर के लिए अगर कोई स्टॉक्स ढूंढ रहे हो तो वो भी कौन से होने चाहिए वो भी मैं आपको बता दूंगा स्टडी करने के हिसाब से। सो ऑब्वियसली जो डेटा, जो रिपोर्ट हम लोग को देखने को मिल रही है वो बहुत ही कमाल का है, बहुत ही पॉजिटिव है। और ये किससे रिलेटेड है तो दोस्तों DIGITAL इंडिया की अगर हम लोग बात करें, आप लोगों को पता है कि इंडिया को डिजिटलाइजेशन की ओर लेके जाना है। जियो ने तो ऑलरेडी इससे रिलेटेड ज़बरदस्त योगदान दिया है। एंड लोग अभी क्या कर रहे हैं यहाँ पे, आप लोगों को पता है कि जितना हो सके CASHLESS हम लोगों को यहाँ पे जाना है। तो ज़्यादा से ज़्यादा कितने सारे लोग DIGITAL PAYMENT यहाँ पे कर रहे हैं, तो इससे रिलेटेड हम लोग को एक बहुत ही शानदार डेटा एंड रिपोर्ट RBI के थ्रू हम लोग को अभी प्रेजेंट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इसी चीज़ को हम लोगों को यहाँ पे समझना है और कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि RBI इस चीज़ को कैसे मेजर करता है कि इंडिया में DIGITAL PAYMENT कितने से बड़ा है, कितने से कम हुआ है, तो वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने की कोशिश करने वाला हूँ। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो दोस्तों RBI ने ही यहाँ पे आज ही के दिन स्टेटमेंट जारी किया है वेनसडे के दिन, जहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा RBI का डीपीआई इंडेक्स। यस दोस्तों डीपीआई अभी इंडेक्स मतलब क्या, जैसे मैंने आप लोगों को बताता हूँ निफ्टी 50, अभी निफ्टी 50 क्या है, इंडेक्स है। सेंसेक्स क्या है, तो आप बोलोगे सर 30 स्टॉक का इंडेक्स है, तो ये इंडेक्स क्या बताता है? यस, इंडिया का STOCK MARKET का जर्नी कैसा चल रहा है एक अंदाज़ा आप लोगों को यहाँ पे बता देता है। तो दोस्तों वैसे ही अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये RBI का डीपीआई इंडेक्स है जो कि डिमॉन्स्ट्रेट करता है, आप लोगों को बताता है कि यहाँ पे, अ, इंडिया में खास करके digital payment across the country यहाँ पे कैसा चल रहा है, उसकी ग्रोथ क्या है, राइट, उससे रिलेटेड हम लोग को ये सारा डेटा यहाँ पे पता यहाँ पे चल जाता है। अगर आप ये बोलोगे कि सर ये इंडेक्स में मतलब रहता क्या है, जैसे कि अगर आप निफ्टी 50 की बात करते हो उसमें 50 शेयर्स है, सेंसेक्स की बात करें तो वहाँ पे 30 शेयर है, बैंक निफ्टी इंडेक्स की अगर हम लोग बात करते हैं वहाँ पे तो 12 शेयर रहते हैं। तो ये RBI का डीपीआई इंडेक्स है, ये कैसे बनता है? तो दोस्तों इसमें आ जाते हैं टोटल पाँच पैरामीटर। यस, आप देख सकते हैं RBI DPI comprise five broad parameters जो आप लोगों को इससे रिलेटेड सारा एक अनुमान यहाँ पे बता देते हैं। अभी बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे सर ये RBI, अ, डीपीआई मतलब ये बातें तो बोल रहे हो पर ये इसका फुल फॉर्म क्या है? तो आप देख सकते हैं the Reserve Bank of India has announce the construction of composite RBI. DPI की अगर बात करें तो ये देखिए, ये है दोस्तों डिजिटल पेमेंट्स इंडेक्स एंड ये हम लोगों को इससे रिलेटेड सारी चीज़ें 2018 से ही शुरू होते हुए देखने को यहाँ पे मिली थी। पूरे देश का आप लोगों को अभी इससे रिलेटेड अनुमान मिल जाएगा कि इंडिया कितना यहाँ पे DIGITAL PAYMENT यहाँ पे करते जा रहा है एंड उसका ग्राफ अभी हम लोग को मेंटेन होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगर हम लोग इस, अ, डेटा के हिसाब से बात करें तो ये डेटा फिलहाल तो हम लोग को सेमी एनुअली यहाँ पे पब्लिश होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो जैसे मैंने आप लोगों को बताया टोटल पाँच पैरामीटर्स है, तो ये पाँच पैरामीटर कौन से हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे PAYMENT एनेबलर्स, राइट। अगर आप DIGITAL PAYMENT पहले नहीं करते थे एंड इससे रिलेटेड अगर आप लोगों ने यहाँ पे अपना अकाउंट एक्टिवेट किया है तो उसका 25% वेटेज वहाँ पे दिया हुआ है, राइट। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें PAYMENT इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसको दो हिस्सों में डिवाइड किया है, पहला 10% हिस्सा यहाँ पे जाता है कि डिमांड साइड फैक्टर, राइट, कि सामने वाला मांगने वाला कि आप DIGITAL PAYMENT करो, राइट, वहाँ से 10% का कॉन्ट्रीब्यूशन है। PAYMENT इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट टू है जहाँ पे 15% दिया है किसके लिए, सप्लाई साइड फैक्टर की, जिसमें हम लोग आ जाते हैं कि सामने वाला यहाँ पे PAYMENT कर रहा है कि नहीं DIGITAL, उसमें आ जाता है। देन PAYMENT परफॉर्मेंस, उसमें 45% कंट्रीब्यूशन दिया है कि कितना एक्चुअल में PAYMENT यहाँ पे हो रहा है। एंड लास्ट में कंज्यूमर की अगर हम लोग यहाँ पे सेंट्रिसिटी की बात करें उसको 5%। सो इससे ये सारे पाँच पिलर्स यहाँ पे है, उसके चलते ये डीपीआई इंडेक्स हम लोग को बनते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इससे रिलेटेड अभी रिपोर्ट हम लोग को यहाँ पे धीमे धीमे करके देखा गया तो शायद से तीन महीने बाद, चार महीने बाद, या फिर जितना हम लोग आगे बढ़ेंगे शायद से मंथली भी हम लोग को ये डेटा का रिपोर्ट यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, जिससे हमें ये पता चलेगा कि इंडिया में DIGITAL PAYMENT कितना बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बताई क्यों, ये सारी बातें इसीलिए बताई क्योंकि ये जो दो पैराग्राफ है वो आप लोगों को समझ में यहाँ पे आने चाहिए इसीलिए, राइट। तो आप सभी लोगों को पता है कि मैं डिटेल में ऐसे वीडियो बनाता हूँ तो आप लोगों को समझ में आएगा। ये देखिए अभी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये एक्चुअल में स्टेटमेंट है, ये एक्चुअल में न्यूज़ है दोस्तों जो अभी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। Digi-, digital payment across the country registered a growth of 29% in a year through March 2022 as per the RBI's latest index that measure the adoption of the online transaction. So 29% की जंप हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ये कैसे पता चल गया, तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है RBI का डीपीआई का जो डेटा है उसके हिसाब से बताया यहाँ पे जा चुका है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे पहले जो पुराना डेटा था वहाँ पे 270.59 परसेंट का डेटा हम लोग को देखने को मिलता था। देन नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें वो 304 परसेंट तक चला गया। एंड अभी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो ये लगभग साढ़े तीन सौ के करीब हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कौन सा? RBI का डीपीआई इंडेक्स, जिसमें ये पांच फैक्टर्स अब कौन से कौन से मैं ऑलरेडी आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ। सो इसका STOCK MARKET से रिलेटेड क्या संबंध, तो दोस्तों मैंने आप लोगों को बताया है कि अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो आप लोगों के लिए हमेशा बिटवीन द लाइंस आप लोगों को पढ़ना आना चाहिए। ये न्यूज़ तो इतनी थी कि इंडिया में DIGITAL PAYMENT 29% हम लोग को RBI के डीपीआई के इंडेक्स के हिसाब से बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। अभी इससे क्या आपको समझ में आता है, ये आपके इंटरप्रिटेशन, आप कितना सोच सकते हो डीप, उसके ऊपर डिपेंड करता है। और इसकी कोई लिमिटेशन नहीं है कि कोई इंसान इस चीज़ को, डेटा को समझकर कितना अंडरस्टैंडिंग करके आगे बढ़ सकता है। अभी जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि पहले इंडिया में क्या होता था कि इतना ज़्यादा DIGITAL PAYMENT नहीं हुआ करता था। सो अभी DIGITAL PAYMENT अगर ये सारी चीज़ें यहाँ पे हो रही है, फास्ट ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, तो ऑब्वियसली जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये होने के लिए क्या होना चाहिए, ऑब्वियसली स्मार्टफोन आप लोगों के पास होना चाहिए। पहले इतना नहीं था, सेलफोन्स ही नहीं थे, बाद में हम लोगों को देखने को मिला। अभी तो स्मार्टफोन्स इतने चीप लेवल पे आ गए, आप लोगों को भी पता है। देन इंटरनेट होना चाहिए ऑब्वियसली, उसके बिना कैसे पॉसिबल है। यूजुअली अगर हम लोग देखा गया तो इंटरनेट चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे इतनी सी बात नहीं है, अभी जो बाकी कंपनीज रहती है उनको भी समझ में आ जाता है कि यहाँ पे बहुत सारे लोग यहाँ पे DIGITAL PAYMENT की ओर यहाँ पे जा रहे हैं, स्मार्टफोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ऐसे अलग-अलग हम लोग को कंपनियाँ यहाँ पे इन्हीं से रिलेटेड बिजनेस करने वाली चीज़ों को ऊपर टारगेट करते हुए देखने को मिल जाते हैं। सो ऐसे कंपनीज को हम लोगों ने क्या करना होता है, फोकस में रखना होता है। आप भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना कि कौन सी कंपनीज आप लोगों को लगती है। चलो मैं कुछ आपको एग्जांपल देना चाहूँगा, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं। जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया कि DIGITAL PAYMENT यहाँ पे चल रहा है, ऑब्वियसली उसमें एस बी आई कार्ड भी आ जाता है, सारी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हो जाती है दोस्तों, राइट। तो एस बी आई कार्ड देखा गया तो कल के ही दिन कंपनी के यहाँ पे नंबर भी आएंगे, देख लेंगे कंपनी के नंबर कैसे आते हैं, राइट। बट ये भी उसी में ही इन्वॉल्व हो जाता है। एस बी आई कार्ड की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड की बात करें, सो ये आप लोग चाहो तो इस स्टॉक को स्टडी कर सकते हो। स्मार्टफोन की अगर मैं बात करूँ, सेलफोन की बात करें तो ऑलरेडी डिक्सन टेक्नोलॉजीज जो कि इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो स्मार्टफोन में काम करने वाली अच्छी खासी लिस्टेड एकमेव कंपनी है, आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो, राइट। कोई आके आपको डायरेक्टली बोलने वाला नहीं है कि ये आर्टिकल है, इसको पढ़ो, ये स्टॉक में निवेश करो, इस ये लेवल है खरीदो और उसके बाद ये लेवल पे आपको पैसा मिल जाएगा। बिल्कुल भी नहीं, आपको ही पढ़ना पड़ेगा, आपको ही इंटरप्रेट करना पड़ेगा कौन से स्टॉक को इसको डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली फ़ायदा मिलेगा, आपको ही ढूंढकर सारी चीज़ों का अनुमान लगाकर आपको ही आगे बढ़ना पड़ेगा। इसलिए इन्वेस्टमेंट में एक परसेंट लोग सक्सेसफुल होते हैं क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर इतनी मगजमारी करता ही नहीं है। बट फिर भी चलो कोई बात नहीं, अभी कुछ लोग बदलते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन अगर मैं बात करूँ और कौन सी कंपनी, एफ एल इंडिया। अभी देखो जो न्यूज़ थी यहाँ पे कि RBI ने बताया कि 29% ग्रोथ हो रही है DIGITAL PAYMENT में, इसमें एफ एल इंडिया का क्या संबंध है? डायरेक्ट डायरेक्ट कुछ भी नहीं है। अभी एफ एल इंडिया करता क्या है, ये एड रेवेन्यू कमाने वाली कंपनी है, बट ये एड रेवेन्यू कहाँ से कमाती है? यस, ये DIGITAL वे से ही एड रेवेन्यू कमाती है। आप लोग यहाँ पे मोबाइल फ़ोन के ऊपर अलग अलग सर्चेस करते रहते हो, अलग अलग साइट के ऊपर जाते हो, एड्स देखते हो कि नहीं, इधर उधर कहीं ना कहीं पॉपअप आ जाता है। ये कंपनी का धंधा वही है। तो क्यों ये कंपनी इतना अच्छा कर रही है? मैंने बहुत पहले ये कंपनी जब 900 पे थी, 900 मतलब ये अभी का 900 नहीं है, पुराना 900, तभी मैंने इससे रिलेटेड वीडियो बनाया था। उसके बाद पाँच छः हज़ार पे गया, फिर हमें बोनस स्प्लिट मिला। एंड ओवरऑल कंपनी के पाँच साल के रिटर्न हम लोगों को अगर देखेंगे, पूरे पाँच साल के भी नहीं है, बट छः गुना पैसा ऑलरेडी हो चुका है, फाइव वन सिक्स परसेंट के रिटर्न। क्यों? क्योंकि ये कंपनी अगर देखा गया तो ये इसी से रिलेटेड काम करती है कि जितने सारे लोग यहाँ पे सेल फोन के ऊपर जाएंगे, जितना ज़्यादा यहाँ पे सर्चेस होंगे, जितना टाइम स्पेंड करेंगे, उतना इस कंपनी के लिए अच्छी बात है। टारगेट ऑडियंस उनका सेलफोन से रिलेटेड ही है मैक्सिमम अगर देखा गया तो। ये चीज़ें हम लोगों को समझ में आ जाती है इन डेटास को पढ़कर, डायरेक्टली हो या फिर इनडायरेक्टली सही। सो ये चीज़ें आप लोगों ने यहाँ पे समझनी होती है। सो ऐसे और कौन-कौन से कंपनीज है दोस्तों जो कि अच्छे इन्वेस्टमेंट करने के लायक है, आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में यहाँ पे बता सकते हो, राइट। तो ये चीज़ें एक इन्वेस्टर की होती है दोस्तों कि ये सोचना आपको आना चाहिए। सही गलत वो तो अलग बात है, सोचोगे तो सही जाओगे या फिर गलत जाओगे, बट सोचोगे ही नहीं तो कैसे चलेगा। तो ये चीज़ें हम लोग को यहाँ पे करनी आनी चाहिए। तो इसलिए मैं जानना चाहूँगा आपका भी व्यू कि ये जो खबर हम लोगों ने सुनी कि, अ, DIGITAL PAYMENT इतना अच्छा ग्रो हो रहा है, बताओ और कौन-कौन से कंपनीज रहेंगे उनको अच्छा खासा फायदा यहाँ पे हो सकता है, कौन सा बिजनेस अच्छा खासा इसके चलते ग्रो हो सकता है, राइट। अभी इंटरनेट की अगर हम लोग बात करें, राइट, उन कंपनीज को भी यहाँ पे डायरेक्टली इनडायरेक्टली फायदा होगा। जियो की बात करें, एयरटेल की बात करें, राइट, तो ये चीज़ें आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। सो ये एक बदलाव हम लोगों को इंडिया में देखने को यहाँ पे मिल रहा है। और ये जितना DIGITAL PAYMENT से रिलेटेड दोस्तों चीज़ें होगी, हम लोग को और भी ट्रांजैक्शंस फास्ट होते हुए देखने को मिलेंगे, राइट। पहले जो कैसे होता था, बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पे लगता था, अभी वैसा इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, फटाफट चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है ग्राउंड लेवल पे भी। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये रिपोर्ट पसंद आई होगी, राइट। एक छोटी सी रिपोर्ट थी, बट इससे रिलेटेड जो मेन कंटेंट था वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है मार्केट के हिसाब से, ये आपको यहाँ पे निकालना यहाँ पे आना चाहिए। सो वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, ये भी प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों के सारे वीडियोस प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।